Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे पॉलीमिक्सिन-बी इंजेक्शन के बारे में। तो हम सीखेंगे उसके बेसिक यूज़ के बारे में कि ये इंजेक्शन को कब और क्यों लगाया जाता है, उसका Dose क्या होता है, डाइल्यूशन कैसे करते हैं और कितने दिन का कोर्स रहेगा। तो ये सब डिटेल स्टडी करते हैं आज के लेक्चर में और जानते हैं पॉलीमिक्सिन-बी इंजेक्शन के बारे में। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being PharmaRocks family. सीखिए अलग अलग बीमारियों के बारे में, उनके उपचार के बारे में मेडिसिन कोर्स में, कि जैसे हम आज यहाँ पे पॉलीमिक्सिन-बी के बारे में सीखेंगे, ऐसे ही डिटेल में सीखे बहुत सारी दवाइयों के बारे में मेडिसिन कोर्स में PHARMAROCKS के ऊपर। तो ये कोर्स ज्वाइन करने के लिए मैं व्हाट्सएप करें 9016312020 पे। साथ ही हमारे सेकंड चैनल को भी सब्सक्राइब करके सपोर्ट करें, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो अब समझते हैं पॉलीमिक्सिन-बी इंजेक्शन के बारे में। तो ये ऐसे क्लास का मेडिकेशन है कि जिसको हम पॉलीपेप्टाइड एंटीबायोटिक्स कहते हैं और ये एक एंटीबैक्टीरियल ड्रग है कि जो बहुत सारे बैक्टीरियल इन्फेक्शंस को ट्रीट करने के लिए हम उसको यूज़ करते हैं। और ये एक प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड मेडिकेशन रहेगा कि जिसका दस हज़ार यूनिट बराबर वन एम जी जितना होता है। तो ये इंजेक्शन के अंदर टोटल पाँच लाख जितने यूनिट्स यहाँ पे देखो लिखा है कि पॉलीबी करके जो उसका एक मार्केटेड फॉर्मुलेशन देख रहे हैं कि जो समर्थ फार्मास्यूटिकल्स जो बनाते हैं, तो उसकी हम डिटेल देखें तो पाँच लाख जितने यूनिट है एक वायल के अंदर, तो वो कितने मिलीग्राम जितना होगा। तो यहाँ पे एक रिलेशनशिप है कि एक मिलीग्राम बराबर होता है दस हज़ार यूनिट जितना, तो पाँच लाख यूनिट बराबर हो जाएंगे अराउंड पचास मिलीग्राम जितना। तो ये इंजेक्शन जो है वो पचास एम जी की स्ट्रेंथ में खासकर अवेलेबल होते हैं। और यूनिट में हम देखें तो पचास हज़ार यूनिट रहते हैं, लायोफिलाइज पाउडर रहता है और उसके साथ आपको डब्ल्यू एफ आई मतलब कि वाटर फॉर इंजेक्शन दिया जाता है, स्टराइल वाटर दिया जाता है कि जिससे आप उसको डाइल्यूट करके पेशेंट को लगा सकें। और ये इंजेक्शन तीन रूट से लगाया जाता है, इंट्रामस्कुलर्स भी लगा सकते हैं मसल में, वेन में भी लगा सकते हैं और इंट्राथेकल रूट से भी ये इंजेक्शन को लगाया जाता है। तो उसके लेबल की स्टडी हम करें तो एक वायल के अंदर आप देखो तो पाँच लाख जितने यूनिट्स रहते हैं, लायोफिलाइज पाउडर रहेगा और यहाँ पे भी इंस्ट्रक्शन लिखी है कौन से रूट से आप उसको देते हैं, I am लिखा है, आईवी इंट्राथेकल रूट भी लिखा हुआ है। फिर कंपोजिशन में आप देखो खास यहाँ पे तो एक वायल के अंदर पॉलीमिक्सिन-बी सल्फेट के पाँच लाख जितने यूनिट्स जो है वो प्रेजेंट है। डोजेज रहता है प्रॉपर फिजिशियन के डायरेक्शंस के अकॉर्डिंग टू, और हम Dose कैलकुलेशन कैसे करते हैं वो भी आगे हम सीखने वाले हैं लेक्चर के अंदर। फिर स्टोरेज जो है वो आपको 25 डिग्री या फिर उससे कम टेम्परेचर पे ही करना है और प्रोटेक्ट करना है उसको लाइट से। फिर शेड्यूल एच ड्रग है इसलिए प्रॉपर प्रिस्क्रिप्शन के साथ ही उसको बेची जाती है जब आप उसको रिटेल में बेचते हैं। तो ये बा-, इसके बारे में हम डिटेल में समझे तो ये एक ड्रग ऑफ चॉइस कही जाती है यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन के अंदर, मेनिंजिस के अंदर, फिर जो ब्लड स्ट्रीम के अंदर या फिर ब्लड में कोई आपको इन्फेक्शन हुआ है, कोई सेप्सिस की जो कंडीशन जो हम कहते हैं, तो सभी कंडीशंस को ट्रीट करने के लिए पॉलीमिक्सिन भी यूज़ किया जाता है। स्पेशली जो ग्राम नेगेटिव स्पीसीज होती है स्यूडोमोनास की, तो उसके स्ट्रेन समझो कि डिटेक्ट हुए हैं कल्चर टेस्ट में, तो उसके लिए ये मेडिकेशन सबसे बेस्ट कही जाती है। साथ ही साथ समझो कि यही स्पीसीज के कारण समझो कि आपको आँखों में इन्फेक्शन हुआ है कि जो स्यूडोमोनास की जो स्पीसीज होती है उसके कारण कि स्यूडोमोनास एक टाइप के बैक्टीरिया है, एक माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, और उसके इन्फेक्शन के कारण समझो कि आपको यूटीआई हो रहा है, मेनिंजाइटिस की कंडीशन हो रही है, सेप्सिस की कंडीशन हो रही है, आंखों में इन्फेक्शन हो रहा है, तो ये एंटीबायोटिक आपके लिए सबसे बेस्ट रहेगा। तो ये बनाया कैसे जाता है, तो ये बैक्टीरिया में से ही ऑब्टेन किया जाता है। तो यहाँ पे जो आप स्पीसीज देख रहे हैं बैसिलस पॉलीमिक्सा करके, तो उसके जो स्ट्रेन होते हैं उसके जो कल्चर बनाया जाता है और उसमें से आइसोलेट की जाती है पॉलीमिक्सिन बी ड्रग, और ये बैक्टीरिया में से डेवलप की गई एंटीबायोटिक ड्रग है कि जो बैक्टीरिया को ही किल करने के लिए यूज़ की जाती है। तो उसके बेसिक यूज़ समझे हम तो सबसे पहले वो आँखों में जो इन्फेक्शंस होते हैं बैक्टीरियल, स्पेशली जो स्यूडोमोनास के स्पीसीज के कारण, तो उसके इलाज में ये मेडिकेशन यूज़ की जाती है कि जिसको हम कहते हैं ब्लेफेराइटिस के कंडीशन। तो ये ऊपर वाले डायग्राम में जो आप देख रहे हैं तो ये ब्लेफेराइटिस की कंडीशन देखा था कि जिसके अंदर जो आँखों की जो ये आईलिड्स होती है वहाँ पे इस तरह से आपको सूजन देखने को मिलती है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन यहाँ पे फैलता है, तो इसके इलाज में ये इंजेक्शन पेशेंट को लगाया जाता है। फिर कंजक्टिवाइटिस की जिसको हम पिंक आई की कंडीशन कहते हैं कि जो आप ये नीचे वाले डायग्राम में देख सकते हैं, तो वो कंडीशन को भी ट्रीट करेगा ये पॉलीमिक्सिन बी इंजेक्शन। फिर यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन है, मेनिंजिस में इन्फेक्शन है, ब्लड स्ट्रीम में जो इन्फेक्शन की जिसको हम कई बार सेप्सिस भी कहते हैं, फिर सीवियर बैक्टीरियल इन्फेक्शंस को ट्रीट करने के लिए आप यूज़ कर सकते हैं। उसके अलावा जितने भी ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया के इन्फेक्शन हैं, जैसे कि रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शंस के अंदर न्यूमोनिया की कंडीशन है, लंग्स में कोई ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया का इन्फेक्शन है, सेप्सिस की कंडीशन है, या फिर स्यूडोमोनास का इन्फेक्शन है, तो सभी टाइप के इन्फेक्शन को ट्रीट करेगा ये पॉलीमिक्सिन बी इंजेक्शन। अब उसकी मैकेनिज्म की हम बात करें कि कैसे पॉलीमिक्सिन बी काम करते हैं, तो उसकी मैकेनिज्म थोड़ी अलग से है। ये मेडिकेशन क्या करते हैं, जो बैक्टीरिया के आसपास उनकी एक सेल मेम्ब्रेन होती है, तो सेल मेम्ब्रेन को ये कम्प्लीटली डैमेज कर देता है। सेल मेम्ब्रेन को कम्प्लीटली डैमेज करके ये मेडिकेशन अपना काम करती है कि जो ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया है और उसकी जो सेल मेम्ब्रेन है कि जो स्पेशली लिपोपॉलीसैकेराइड की बनी हुई होती है, तो उसके साथ वो बाइंड होके न्यूट्रलाइज कर देता है उसको। और इसके कारण क्या होता है, बैक्टीरिया के अंदर उनका रेस्पिरेशन इनहिबिट हो जाता है और साथों साथ उनकी सेल मेम्ब्रेन कम्प्लीटली डैमेज होने के कारण वो सर्वाइव नहीं कर, कर पाते, उनकी डेथ हो जाती है। और ये अपनी बैक्टीरियोसीडल टाइप की एक्शन जो है वो प्रोवाइड करता है। उसके डेली डोज के बारे में हम समझे तो पंद्रह हज़ार से लेकर पच्चीस हज़ार यूनिट पर केजी पर डे के हिसाब से लगाया जाता है और वो भी डिवाइडेड डोज में हर बारह घंटे पे। और ध्यान ये रखना है कि पच्चीस हज़ार यूनिट पर केजी पर डे के हिसाब से ही आपको मैक्सिमम डोज देना है, उससे ज़्यादा नहीं दे सकते। मान लो आप पंद्रह हज़ार से स्टार्ट करते हैं और किसी पर्सन का वजन जो है वो है पचास किलोग्राम है, तो इंटू फिफ्टी करना है आपको, तो हो जाएगा total seventy five thousand into zero, मतलब कि टोटल सात लाख पचास हज़ार जितने यूनिट जो है वो आप पर डे उसको दे सकते हैं और वो भी डिवाइडेड डोज में हर बारह घंटे पे। उसी तरह से समझो कि किसी के लिए दिन के आठ लाख यूनिट बनते हैं, दस लाख यूनिट बनते हैं, तो इस तरह से आप प्रॉपर ये इंजेक्शन को डिवाइडेड डोज में देते हैं, तो ये खास ध्यान रखें। और दूसरी कंडीशन ये कि पच्चीस हज़ार यूनिट पर केजी पर डे के हिसाब से डोज जो है वो देना चाहिए मैक्सिमम में, उससे ज़्यादा जो है वो नहीं होना चाहिए। आईएम की हम बात करें मतलब कि इंट्रामस्कुलरली, तो पच्चीस हज़ार से लेकर तीस हज़ार यूनिट पर केजी पर डे के हिसाब से हर छः या हर चार या छः घंटे पर। क्यू का मतलब होता है यहाँ पे एवरी, तो हर छः या हर चार घंटे पे आप इतने यूनिट देते हैं पर केजी पर डे के हिसाब से, और वो भी डिवाइडेड डोज में। कि समझो कि किसी के लिए दिन के टोटल दस लाख यूनिट बनते हैं, तो ऐसी कंडीशन में आप क्या करोगे कि पेशेंट को जो है वो प्रॉपरली डिवाइडेड डोज में उसको देना आप शुरू करोगे कि दस लाख देना है तो हर छः घंटे पे देना है, तो समझो कि आप दो लाख पचास हज़ार कर देते हैं और वो हर चार घंटे पे देते हैं, हर छः घंटे पे देते हैं। तो इस तरह से क्या होगा, पूरे दिन में पेशेंट दस लाख जितने यूनिट जो है वो रिसीव करेगा हर चार या छः घंटे पे। तो प्रॉपर इस तरह से आपको कैलकुलेट करके ही डोज देना होता है, हाई डोज में कभी भी यूज़ ना करें। इंट्राथिकल के लिए जो डोज रहता है पचास हज़ार जितने यूनिट जो है वो हर दिन दिए जाते हैं तीन से चार दिन तक, और उसके बाद जो है वो आप दो वीक तक उसको कंटिन्यू कर सकते हैं। और साथों साथ जो सेरेब्रोस्पाइनल फ्लूइड होता है उसका आपको कल्चर जो है वो खास लेना होता है, और वो कल्चर नेगेटिव आए या फिर नॉर्मल हो जाता है फॉर ग्लूकोज कंटेंट, तब तक आप ये इंजेक्शन जो है वो पेशेंट को दे सकते हैं।
और दूसरी चीज़ आपको एक खास ध्यान रखनी है कॉमन कि मैक्सिमम एक दिन में 20 लाख यूनिट से ज़्यादा पेशेंट को नहीं देने चाहिए। तो ये खास आप ध्यान रखें कि मिनिमम समझो कि आप 5 लाख या फिर 10 लाख यूनिट जितना देते हैं, मैक्सिमम 15 लाख देते हैं, बट 20 लाख से ज़्यादा यूनिट डोज जो है वो पर दिन में पर डे नहीं देना चाहिए। आईवी की हम बात करें तो आईवी में जब आप इस इंजेक्शन को देते हैं तो डाइल्यूट करना चाहिए और स्लोली इन्फ्यूज़न से उसको देना चाहिए। जैसे कि आप उसको डाइल्यूट कर सकते हैं डी फाइव डब्ल्यू के अंदर, नॉर्मल सलाइन में मिक्स कर सकते हैं, डी एन एस में मिक्स कर सकते हैं, R L and D five R L. तो ये सभी ऑप्शन आपके पास रहते हैं आईवी फ्लूइड्स के, जो खासकर आइसोटोनिक रहते हैं। अब ये मेडिकेशंस के कुछ Side effects हम देखें तो सबसे पहले उसके साइड इफ़ेक्ट है कि ये एनाफाइलैक्सिस रिएक्शन करवा सकती है, जैसे कि डिस्पनिया एंड टैकीकार्डिया, मतलब कि ब्रीथिंग में आपको प्रॉब्लम हो सकती है कि जो शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ की जो कंडीशन हम कहते हैं, या फिर आपके अंदर हार्ट रेट जो है वो इंक्रीज होना कि जो हम टैकीकार्डिया कहते हैं, तो वो एक एलर्जिक रिएक्शंस के तौर पे या फिर अचानक से किसी पेशेंट को एनाफाइलैक्सिस रिएक्शंस देखने को मिल सकती है। सेकंड, इओसिनोफिलिया की कंडीशन प्रोड्यूस हो सकती है उसके Side effects के तौर पे, फीवर हो सकता है पेशेंट को, नेफ्रोटॉक्सिसिटी या फिर किडनीज के फंक्शन ऊपर ये असर कर सकता है, न्यूरोटॉक्सिसिटी या फिर पेरिफेरल न्यूरिटिस जैसी कंडीशन प्रोड्यूस करता है ये मेडिकेशन, एक्सेसिव रैशेज आपके स्किन ऊपर बन सकते हैं और ये काफ़ी जगह पे फैलेंगे आपके बॉडी के अंदर, और अर्टिकेरिया के जो हम कंडीशन कहते हैं तो ये कुछ Side effects डेवलप कर सकती है पॉलीमिक्सिन-बी। तो प्रॉपर मेडिकल सुपरविजन के अंदर हॉस्पिटल यूज़ के लिए ही ये इंजेक्शन होता है, खासकर हॉस्पिटलाइज पेशेंट को ही ये मेडिकल सुपरविजन में लगाया जाता है। उसके वार्निंग्स की हम बात करें तो अगर आप किसी को हाइपर सेंसिटिविटी है, एलर्जिक रिएक्शंस डेवलप होती है पॉलीमिक्सिन से, तो ये इंजेक्शन उसको ना लगाएं। फिर ओलिगुरिया के कंडीशन है, मतलब कि यूरिन बहुत ही कम प्रोड्यूस हो रहा है, यूरिन आउटपुट बहुत ही कम है, ऐसे पेशेंट को ये इंजेक्शन ना लगाएं। फिर मायस्थेनिया ग्रेविस के जो पेशेंट होते हैं स्केलेटल मसल डिसऑर्डर के, तो उनको भी ये इंजेक्शन नहीं लगानी चाहिए। प्रेगनेंसी में उसको यूज़ ना करें। अगर रीनल डिसीज है, किडनी का प्रॉब्लम हो तो उसको यूज़ ना करें। फिर नेफ्रोटॉक्सिसिटी या फिर न्यूरोटॉक्सिसिटी का रिस्क है तो भी ये इंजेक्शन को लेना अवॉइड करें। और न्यूरोमस्कुलर ट्रांसमिशन जो है वो, वो इनहिबिट कर सकता है, तो ये कुछ Side effects डेवलप कर सकती है पॉलीमिक्सिन-बी इंजेक्शन। कॉन्ट्राइंडिकेशंस की हम बात करें तो कौन से लोगों को ये मेडिकेशन नहीं लेनी है, तो ऐसे पेशेंट्स की जिनको मायस्थेनिया ग्रेविस का प्रॉब्लम है, स्केलेटल मसल डिसऑर्डर है, तो वो लोग ये इंजेक्शन ना लगवाए। किसी को एलर्जी है तो ना लगवाए। फिर रीनल इम्पेयरमेंट के जो पेशेंट होते हैं वो इंजेक्शन को कभी भी यूज़ ना करें कि जिनकी किडनीज ऑलरेडी ख़राब है या फिर अच्छे से फंक्शन नहीं करे, तो ये मेडिकेशन क्या करवा सकती है, नेफ्रोटॉक्सिसिटी करवा सकती है कि जिसके कारण आपकी किडनी जो है वो और ज़्यादा डैमेज हो सकती है, और ज़्यादा ख़राब हो सकती है। तो ये सब प्रॉपर ध्यान रखना चाहिए। तो इसीलिए प्रॉपर मेडिकल काउंसलिंग होना चाहिए, पेशेंट हिस्ट्री चेक करनी चाहिए और उसके बाद ही ये इंजेक्शन को यूज़ किया जाता है। तो ऐसे ही सीखे डिटेल में मेडिसिन कोर्स में अलग अलग दवाइयों के बारे में, उनके यूज़, उनके dose, side effect, warning, contraindication एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस में PHARMAROCKS के ऊपर। तो मेडिसिन कोर्स ज्वाइन करने के लिए हमें व्हाट्सएप करें 9016312020 पे। हमारे सेकंड चैनल को भी सब्सक्राइब करके सपोर्ट करें जिसका नाम है Alisha rocking tales. Link description box में मिल जाएगी। Good luck and all the best.